Dear student, good morning all of you. प्रतियोगिता संसार में आप सभी का स्वागत है। आज का हमारा अध्ययन विषय है अधिवास भूगोल और इसमें हम अध्ययन करेंगे अधिवास भूगोल के अध्ययन क्षेत्र। तो चलिए आज का क्लास स्टार्ट करते हैं। तो ये जो हमारा टॉपिक है ये ग्रामीण अधिवास भूगोल का है और इसमें हम अध्ययन करेंगे जो अधिवास भूगोल है उसके अध्ययन क्षेत्र या विषय क्षेत्र। तो इसके अंतर्गत अधिवास भूगोल में क्या क्या अध्ययन करते हैं इसको पढ़ा जाता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट है अधिवास भूगोल की प्रकृति। इसके अंतर्गत है अधिवास भूगोल का अर्थ, परिभाषा, विषय क्षेत्र और अधिवास भूगोल का अन्य विषयों से संबंध, अध्ययन के उपागम या विधियाँ। ये सभी तथ्य अधिवास भूगोल की प्रकृति के अंतर्गत अध्ययन किया जाता है। ये इसके विषय क्षेत्र का फर्स्ट पॉइंट है, अधिवास भूगोल की प्रकृति। फिर है अधिवासों की उत्पत्ति एवं विकास, ये उसका सेकेंड विषय क्षेत्र है। थर्ड विषय क्षेत्र जो है अधिवासों की आकार की, जिसमें भौतिक आकार की, सामाजिक आकार की और आर्थिक आकार की, ये तीनों टॉपिक इसमें सम्मिलित की जाती है। फिर है अधिवासों की प्रतिरूप अथवा स्वरूप। इसके अंतर्गत अधिवास के जो बाह्य प्रतिरूप है और आंतरिक स्वरूप है, आंतरिक संरचना है, इसको सम्मिलित किया जाता है। इसके पश्चात है अधिवासों के वर्गीकरण तथा वितरण। तो जो ग्रामीण अधिवास हो या नगरीय अधिवास हो, उनको विभिन्न आधारों पर वर्गीकरण किया जाता है और उनके जो धरातली संरचना है उसके आधार पर उनके वितरण को प्रदर्शित की जाती है। तो इस तथ्य का भी इसमें अध्ययन किया जाता है। फिर है अधिवासों की समस्याएं, उनके नियोजन और प्रबंधन। तो इन सभी जितने भी पॉइंट है ये सभी अधिवास भूगोल के या ग्रामीण अधिवास भूगोल के विषय क्षेत्र है, अध्ययन क्षेत्र है।